नमस्कार किसान भाईयों बेश्ट ग्यान पॉइंट बी चैनल पर आपका स्वागत है किसान भाईयों आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं अडामा कंपनी के बहुत ही बड़े ब्रांड बीड ब्लॉक खर्पतवार ना सक के बारे में तो इसका उप्योग आपको कौन कौन सी फसल में करना है फसल में कौन सी स्थती में करना है इसका डोज क्या है और साबधानिया क्या है सब कुछ बताएंगे लेकिन जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए है बीडियो के नीचे दी गई लाल किलर की बटन को दबा दें वा बगल की बिल आइकन घंटी को बजा दें जिससे आपको हमारी खेती संबंदित नई नई वीडियो समय समय पर मिलती रहे तो सबसे पहले जान लेते हैं बीड बलाग क्या है तो बीड बलाग एक हर्बिसाइड है यानी खरपतवार नियंतरन है और यह मुख रूप से चोड़ी पत्ती के लिए उप्योग किया जाता है यह एक इमीडा जोलीनो गुरूप से संबंदित है जो की बहुत अच्छा गुरूप है इसे सोयबीन वा मुंग फली के चैनात्मक ब्यापक वाले घास के खरपतवारों के लिए उप्योग किया जाता है इसका उप्योग आपको फसल में दो से चार पत्ती के जब खरपतवार हो जाए तब ही करना है यह चारे के भोजन बनने की प्रक्या को रोकता है जिससे चारा सुख जाता है अब बात करते हैं इसके टेक्निकल नाम की तो जिसमें टेक्निकल चलता है वो चलता है मीजा थाईपर 10% SL फार्म में चलता है अब बात करते हैं ये कौन-कौन से खर्पतवार को मारता है तो वो ये मुख रूप से शावा, दुधी, कजरू और बोखना को मुख रूप से मारता है अब बात करते हैं इसके डोज की तो इसका जो सोयाबीन में डोज है वो है 400 ml प्रतियकड वहीं मुख फली में इसका डोज 400-600 ml प्रतियकड जाता है अब बात करते हैं इसके पैकिंग की इसके जो पैकिंग आती है वो 2500 ml, 500 ml और एक लीटर में आपको बजार में उपलब्द हो जाएगी तो किसान भाईयों कैसी लगी वीडियो यदि अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए और वीडियो को सेर कीजिए जिससे दूसरी किसान भाईयों के भी से लाब मिले कोई सुझा हो तो कमेंट दीजिए धन्नवाद